नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Shibani Debnath के Videoz में। दोस्तों, अगर आप बेरोज़गार हैं और आप अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं और इसको शुरू करने के लिए रकम की ज़रूरत है तो आप प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम यानी prime minister employment generation scheme, जिसे संक्षेप में PMEGP scheme भी कहते हैं, उसकी मदद से बहुत कम पूंजी से कारोबार शुरू कर सकते हैं। अगर आप PMEGP के तहत लोन लेते हैं तो आपको सरकार की तरफ से 15 से 35 फीसदी तक सब्सिडी मिल जाती है। दोस्तों, देश में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई PMEGP scheme के तहत अधिक से अधिक बेरोजगार लोगों को लोन देने पर केंद्र सरकार का फोकस है। दोस्तों, आज हम केंद्र सरकार की इस विशेष योजना के बारे में चर्चा करेंगे कि इस योजना के तहत आप 25 लाख रुपए तक का लोन और आठ लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का सब्सिडी आपको कैसे मिलेगी, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। जैसे कि PMEGP के तहत businessloan कैसे प्राप्त करें, इसके लिए कौन-कौन पात्र होंगे, PMEGP के तहत 35% तक का सब्सिडी कैसे मिलेगी, इसके लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए और ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। इससे पहले दोस्तों, नए-नए बिजनेस आइडियाज़ और सरकारी योजना के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारी इस चैनल को। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम यानी प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम भारत सरकार के सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा प्रशासित एक क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग योजना के कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर नोडल एजेंसी है। राज्य स्तर पर यह योजना KVIC, KVIB और जिला उद्योग केंद्र के माध्यम से कार्यान्वित की जाती है। दोस्तों, PMEGP योजना के मूल उद्देश्य नई स्वरोजगार परियोजनाओं, सूक्ष्म उद्यमों और उद्यमों की स्थापना के माध्यम से भारत में शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्र में रोजगार के अवसर पैदा करना, व्यापक रूप से फैले हुए पारंपरिक कारीगरों, बेरोजगार ग्रामीण और शहरी युवाओं को उनके स्थान पर यथासंभव स्वरोजगार के अवसर प्रदान करना तथा कारीगरों की आय अर्जन क्षमता में वृद्धि करना प्रमुख उद्देश्य है। दोस्तों, अब बात करते हैं PMEGP योजना के तहत लाभार्थी कौन-कौन होंगे। कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष के अधिक हो और जिन्होंने 8वीं कक्षा उत्तीर्ण की है, वे PMEGP योजना के तहत ऋण के लिए आवेदन कर सकते हैं। स्वयं सहायता समूह यानी self help groups, charitable trust, कोई भी सोसाइटी जो कि 1860 एक्ट के तहत रजिस्टर्ड हो और उत्पादन सहकारी समितियां इसके पात्र होंगे।
PMEGP योजना के तहत ऋण लेने के लिए कोई आय सीमा नहीं है। नई इकाइयों को ऋण की पेशकश की जाती है और यह PMRY, PREGP या किसी अन्य सरकारी योजना के तहत स्थापित मौजूदा इकाइयों के लिए उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा कोई भी इकाई जिसने किसी अन्य योजना के तहत सब्सिडी प्राप्त की है, वह PMEGP ऋण के लिए पात्र नहीं होंगे। दोस्तों, PMEGP योजना के तहत व्यवसाय ऋण जिन क्षेत्रों में उद्यमों के लिए दिया जाता है वह है कृषि आधारित खाद्य प्रसंस्करण, खनिज आधारित उत्पाद, वन आधारित उत्पाद, हस्तशिल्प सामग्री बनाने का उद्योग, पॉलीमर और रासायनिक आधारित उत्पाद, ग्रामीण इंजीनियरिंग और बायोटेक, सेवा और वस्त्र उद्योग। दोस्तों, आप बात करते हैं नेचर ऑफ असिस्टेंस यानी PMEGP के तहत सब्सिडी और फंडिंग किस तरह दी जाती है। दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए अधिकतम 25 लाख रुपए हैं और कोई बिजनेस या सर्विस सेक्टर में 10 लाख रुपए हैं। इस योजना के तहत लाभार्थी को टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का 5 टू 10% ही निवेश करना होता है, जबकि सरकार PMEGP के तहत विभिन्न मानदंडों के आधार पर परियोजना के 15 टू 35% की सब्सिडी प्रदान करती है। भाग लेने वाले बैंक लाभार्थी को शेष धनराशि टर्म लोन के रूप में प्रदान करते हैं। दोस्तों, अगर आवेदक जनरल कैटेगरी में आता है और शहरी इलाके से है तो कुल प्रोजेक्ट कॉस्ट का 15% सब्सिडी मिलेगी और ग्रामीण क्षेत्र से है तो कुल प्रोजेक्ट कॉस्ट का 25% सब्सिडी के रूप में मिलेगी। और आवेदक विशेष श्रेणी का है यानी S C, S T, O B C, minority, physically handicapped, ex serviceman और महिला है तो कुल प्रोजेक्ट कॉस्ट का 25% सब्सिडी शहरी क्षेत्रों में रहने वालों के लिए और 35% सब्सिडी ग्रामीण क्षेत्रों के लिए दी जाएगी। दोस्तों, PMEGP योजना के तहत ऋण के लिए जिन आवश्यक दस्तावेजों की आवश्यकता होती है वह है पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो, प्रोजेक्ट रिपोर्ट, आवेदक की पहचान तथा पता का प्रमाण पत्र, आवेदक का पैन कार्ड, आधार कार्ड, विशेष श्रेणी का प्रमाण पत्र यदि आवश्यक हो तो, EDP training यानी उद्यमी विकास कार्यक्रम प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र, रूरल एरिया का सर्टिफिकेट, अगर कोई इंस्टीट्यूशन है तो उसका registration certificate, authorisation letter, bylaws की कॉपी, बैंक या एनबीएफसी द्वारा आवश्यक कोई अन्य दस्तावेज। दोस्तों, आप जान लेते हैं PMEGP योजना के तहत ऋण के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। PMEGP e portal के माध्यम से आवेदन करना होगा। सबसे पहले खादी और ग्रामोद्योग आयोग की वेबसाइट www.kviconline.gov.in पर जाना होगा। अगर आवेदक व्यक्तिगत के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो व्यक्तिगत ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और गैर व्यक्ति के लिए गैर व्यक्ति ऑनलाइन एप्लीकेशन पर क्लिक करें।
फॉर्म में आवश्यकता अनुसार विवरण दर्ज करें, जैसे आधार कार्ड, अपना नाम, प्रायोजक एजेंसी, गतिविधि के प्रकार, पते का विवरण, पैन कार्ड आदि का विवरण दर्ज करके फॉर्म पूरा कर भरें। जब हो जाए तो सेव बटन पर क्लिक करें, फिर दस्तावेज अपलोड करें। फाइनल सबमिशन के बाद आपको एक एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। फॉर्म का प्रिंट आउट ले और नज़दीकी कार्यालय में जमा करें। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इस योजना का लाभ मिल सके। दोस्तों, नए नए बिजनेस आइडियाज़, रोजगार और सरकारी योजना से संबंधित जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को। धन्यवाद। जय हिंद।